Hello, welcome back to my channel. मैं नीलम सिंह अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अब दिखाते हैं आपको, ये चना रात भर के लिए भिगो करके रख दिए थे। अब हम इसे धुल करके साफ़ कर लेंगे और इसको चलते हैं कुकर में डाल करके दो से तीन सीटी तक बॉईल करेंगे इसे। अब इसी में थोड़ा सा पानी डाल देंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो इसे बॉईल करते हुए ज़्यादा टाइम लगेगा। अब गैस पर कुकर रख देंगे। तब तक चलते हैं प्याज और टमाटर को चॉपिंग में चॉप चॉप कर लेंगे। ये देखिए टमाटर हमारा कट चुका है। अब इसको हम एक बाउल में निकाल करके अलग रख लेंगे और प्याज को हम इसी में कट कर लेंगे। ज़्यादा बारीक नहीं कट करेंगे क्योंकि हमें चॉपर में चॉप करना है ताकि ज़्यादा बारीक बारीक प्याज हो सके। अगर हम चाकू से इसे बारीक बारीक कट करेंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा और हम इससे करेंगे तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जो कि घंटों का काम होता है और मिनटों में हो जाता है। इसमें हम डाले हैं लहसुन की कलियां, एक हरी मिर्ची और तीन प्याज। इसे बारीक करने के लिए हम चॉपर में चॉप कर लेंगे। ये देखिए दस से पंद्रह सेकंड में हमारी सारी प्याज जो है बारीक बारीक हो चुकी है। इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और इसी में हम अपना टमाटर जो कट करके रखे थे उसको भी इसी में चॉप कर देंगे। ज़्यादा चॉप ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, इस पर बहुत ही कम टाइम लगेगा। चॉपर होने से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। हमें बार बार मिक्सर नहीं उठाना धरना पड़ता, ना तो लाइट का इंतज़ार करना पड़ता है। हर घर में हमें तो ये ज़्यादा सरल लगता है, ज़्यादा महंगा भी नहीं आता। अगर किसी को लेना है तो बताइएगा, हम लिंक डाल देंगे अपने वीडियो के नीचे। ये देखिए हमारी चना जो है उबल चुकी थी, उसके नीचे गैस बंद कर दिए हैं। अब इसे इधर मसाला निकाल करके भिगो देंगे कुछ टाइम के लिए। धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, काली मिर्च पाउडर। अब इसमें हम पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से फूल जाएं। और एक कलर वाले लाल मिर्ची पाउडर है, ये तीखी नहीं होती। आप चाहें तो डालें, ना मर्जी हो तो ना डालें, स्किप भी कर सकते हैं इसे। इधर हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है, इसमें हम डालें हैं मस्टर्ड ऑयल। आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं।
कोई भी कुकिंग ऑयल हो, कोई भी आप डाल सकते हैं। इसमें हम डाले हैं एक तेज पत्ता कटा हुआ दो टुकड़ों में और एक चम्मच जीरा। इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसके बाद अब इसी में हम डाल देंगे अपने लहसुन और प्याज बारीक कट की हुई। अब इसे तब तक हम फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाएगा। अब इसमें हम डाल देंगे दो पिंच हींग। हींग डालने से डाइजेशन सही रहता है और चना गैस नहीं करता। अगर हींग ना पड़े तो सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी नहीं बनती और ये किसी किसी को नुकसान भी करती है। देखिए चना हमारा उबल चुका है। हम हाथ डाल करके आपको दिखाए थे, पर आप डालिएगा मत क्योंकि चना ज़्यादा गर्म होगा तो आपका हाथ जल जाएगा। और इसके बाद आपको प्लेट में निकाल कर दिखा रहे हैं। ये देखिए चना अच्छे से उबल गया है, दो सीटी लगा है। और इस इधर प्याज को आपको दिखा रहे हैं, प्याज का कलर जो है चेंज होना शुरू हो चुका है। इसे आधा मिनट तक और भूनेंगे। अब इसी में हम डाल देंगे टमाटर कटा हुआ अपना चॉप किया हुआ और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, थोड़ी से ही टाइम में हम इसी में अपने मसाले को डाल देंगे। अब मसाला इसी में डालने से क्या होगा कि नमक भी पड़ा है, सारे मसाले भी पड़े हैं, ये अच्छे से पक जाएंगे और टमाटर भी जल्दी गल जाएगा। इसी के साथ मसाले जो हैं गाढ़े और चिकने से बनेंगे ताकि चने में एक लचीलापन हो जाए। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे एक बार और इसे ज़्यादा टाइम के लिए छोड़ना नहीं है ताकि इसे बीच बीच में चलाते रहना है ताकि नीचे से चिपके ना। इसे भूनते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब इसे एक बार के लिए और ढककर छोड़ देंगे। इसके इसमें से सारे जो ऑयल हैं वो अलग हो जाएंगे मसाले से, तब हमारा मसाला अच्छे से पक जाएगा। ये देखिए इसे भूनते हुए फ्राई करते हुए ज़्यादा टाइम नहीं लगा और मसाला हमारा तैयार होने वाला है। अब हमारा मसाला अच्छे से भून चुका है। मसाले में अपने डाल देंगे उबला हुआ चना जो रखा था, उसमें से हम पानी अलग नहीं निकालेंगे क्योंकि पानी निकालने से सारी प्रोटीन बाहर चली जाती है और चने की सब्ज़ी ज़्यादा स्वादिष्ट नहीं बनती। इसलिए चने के पानी को कभी निकालना नहीं चाहिए। एक बार और से मिक्स करेंगे, फिर से ढक्कन लगा देंगे। फिर से ढक्कन हटा करके फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे।
अब ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा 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 करके पानी डाल देंगे और ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस हमें इतना ही पानी डालना था। अब इसमें हम डालेंगे गर्म मसाला, इसे मिक्स करेंगे, इस पर ढक्कन लगा देंगे। अब जब ये बॉईल करने लगेगा तब इसमें हम डालेंगे कसूरी मेथी। हमारे घर में आज धनिया की पत्ती नहीं है, इसलिए हम धनिया की पत्ती नहीं डाल रहे हैं। अगर आपके घर में हो तो आप डाल दीजिएगा। ये देखिए, हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। और अब हम इंडक्शन बंद कर देंगे और सब्ज़ी के ऊपर ढक्कन लगा देते हैं जब तक सब्ज़ी ठंडी हो रही है। ये देखिए, अब हम आपको बाउल में निकाल करके दिखा रहे हैं कि सब्ज़ी कैसी बनी है। देखिए, बताइएगा ज़रूर कैसी बनी है। अब आपको हम थाली लगा करके दिखा रहे हैं। पूड़ी पूड़ी के साथ, चावल के साथ, रोटी के साथ, आप किसी भी चीज़ के साथ ये चने की सब्ज़ी खा सकते हैं। और और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, thank you.